rayhan बेटा, मैं बाज़ार जा रही हूँ कुछ सामान ख़रीदने, आप घर पर ही रहना। अपना homework complete कर लिया आपने?
जी मामा, मैंने अपना काम complete कर लिया है। मामा, क्या मैं भी आपके साथ बाज़ार चलूं? मैं आपको बिल्कुल तंग नहीं करूंगा।
ये तो तुम हर बार ही कहते हो। खैर चलो ठीक है, तुम भी आ जाओ मेरे साथ।
मामा, आप मुझे बाज़ार से क्या लेकर देंगी?
अरे rayhan, अभी तो तुम कह रहे थे कि तुम मुझे बिल्कुल तंग नहीं करोगे। हम तो अभी बाज़ार पहुँचे भी नहीं और तुम अभी से शुरू हो गए।
मैं तंग तो नहीं कर रहा, मैं तो बस वैसे ही पूछ रहा था कि आप मुझे क्या दिला रही हैं।
बिस्मिल्लाही तवक्कलतु अलल्लाहि ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। तर्जुमा, मैं Allah ही के नाम के साथ निकली और मैंने Allah पर ही bharosa किया। गुनाहों से बचने और ibadat करने की takat Allah ही की तरफ से है।
ममा, आप बाज़ार जाने की दुआ पढ़ रही हैं या फिर मैं आपको तंग ना करूं इसके लिए आप कोई दुआ पढ़ रही हैं?
मैं घर से बाहर जाने की दुआ पढ़ रही थी।
घर से बाहर जाने के लिए भी दुआ पढ़नी होती है? मैं तो कितनी बार घर से बाहर जाता हूँ, मैंने तो कभी नहीं पढ़ी।
अगर तुम नहीं पढ़ते तो फिर तुम्हें भी ये दुआ ज़रूर पढ़नी चाहिए। चलो मेरे साथ साथ पढ़ो। बिस्मिल्लाही
बिस्मिल्लाहि
तवक्कलतु
तवक्कलतु
अलल्लाहि
अलल्लाहि
ला हौला
ला हौला
वला कुव्वता
वला कुव्वता
इल्ला बिल्लाह।
इल्ला बिल्लाह।
अब तुम जब भी घर से बाहर जाओ तो ये दुआ पढ़ के जाना, ठीक है बेटा?
मगर ये दुआ पढ़ना क्यों ज़रूरी है मामा?
बेटा, जब insan Allah का जिक्र करता है, उससे दुआ मांगता है, तो Allah अपने बंदे पर rehmat फरमाता है, उसकी hifazat फरमाता है। जब हम ये दुआ पढ़ के घर से बाहर निकलते हैं तो Allah हमारी hifazat फरमाता है और हमें बखैर आफियत अपनी manzil तक पहुंचाता है। और जब आप घर वापस आ जाओ तो भी Allah का shuker अदा करना चाहिए कि उसने आपको बखैर आफियत अपने घर वापस पहुंचाया। घर में दाखिल होने से पहले ये दुआ पढ़नी चाहिए। अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका खैरल मौलजी व खैरल मखरजी। बिस्मिल्लाहि वलजना व बिस्मिल्लाहि खरजना व अलल्लाहि रब्बना तवक्कलना। तर्जुमा, ए Allah, मैं तुझसे दाखिल होने की bhalaii और निकलने की bhalaii, घर के अंदर और बाहर की bhalaii मांगती हूँ। Allah के नाम से हम दाखिल हुए और Allah के नाम ही से निकले और Allah ही पर जो हमारा perwerdigar है हमने bharosa किया।
बेटा, हर वक्त Allah से दुआ मांगते रहना चाहिए। दुआ मांगना Allah को बहुत पसंद है। जो बंदा उससे दुआ मांगता है वो उससे razi होता है और उस पर अपनी rehmat फरमाता है। इसीलिए तो हमें हर काम के लिए एक दुआ सिखाई गई है। चलो अब दोबारा मेरे साथ घर से बाहर जाने की दुआ पढ़ो ताकि हम जल्दी से bazar rawana हो सकें।
बिस्मिल्लाहि तवक्कलतु अलल्लाहि ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। मामा, अब मुझे ये दुआ अच्छी तरह याद हो गई है। अब मैं भी घर से बाहर जाते हुए इसे पढ़ा करूँगा।
शाबाश। और जब घर में दाखिल होने लगो तो घर में दाखिल होने की दुआ भी पढ़नी है।
हाँ, वो भी ज़रूर पढ़ूंगा। अब चलिए ना, मुझे अपनी pasand की चीज़ें भी लेनी हैं।